Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? तो आज फ्रेंड्स मैं बनाने जा रही हूँ dry fruits laddu. तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी बादाम ले रखा है और एक कटोरी काजू, एक कटोरी किशमिश और यहाँ पर मैंने थोड़ा सा खसखस ले रखा है और यहाँ पर पंपकिन सीड और सनफ्लावर सीड। और यहाँ पर मैंने एक कटोरी खजूर ले रखा है। खजूर की क्वांटिटी मैंने ज़्यादा रख रखी है क्योंकि खजूर हमारा बाइंडिंग का काम करेंगे। तो यहाँ पर हमने खजूर के बीज को अलग कर लिया है और खजूर को हम अब बारीक से चॉप कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में से काट लिया है। आप मिक्सी में भी ग्राइंड कर सकते हैं। तो मैंने तो ऐसे ही चॉप कर लिया। तो यहाँ पर हम काजू के भी छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे और पम्पकिन को भी मैंने थोड़ा कूट लिया है और बादाम के भी यहाँ पे टुकड़े कर लिए हैं। ऐसे में हमारे laddu बनने में आसानी होगी। तो यहाँ पर अब हम कढ़ाई चढ़ा देते हैं और इसमें डाल देते हैं हम घी। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच घी डाला है। घी को हम अब अच्छे से गर्म होने देंगे। अब इसमें डाल देंगे अपने कुटे हुए बादाम। अब बादाम को हम अच्छे से भून लेंगे। तो गैस की फ्लेम मैंने कम ही रख रखी है, कम आंच में हमने इनको भूनना है। तो बादाम हमारे कुटे हैं तो ये ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे। तो ये हमारे बादाम भुन चुके हैं। अब इसमें हम काजू डाल देंगे।
तो काजू को भी हम हल्की आंच में भून लेंगे। तो फ्रेंड्स एक बार ज़रूर बना के देखिए laddu, बहुत टेस्टी बनते हैं और हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छे हैं। बच्चे बड़े सब खा सकते हैं इन लड्डुओं को। तो हमारे काजू भी भुन गए हैं। अब मैंने बीच में थोड़ा सा खाली जगह करके इसमें हम घी डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने दो चम्मच घी डाला है और यहाँ पर हम पंपकिन सीड और सनफ्लावर सीड को भी भून लेंगे। तो फ्रेंड्स मैंने ये काजू बादाम अलग नहीं निकाले, साइड कर रखे हैं और गैस की फ्लेम एकदम कम है। तो यहाँ पर मैंने काजू बादाम को दूसरे बर्तन में नहीं निकाला है, इनको साइड कर रखा है। तो फ्रेंड गैस की आंच इतनी ही है कि जितने हमारे बीच में सीड्स भुन सके, वो साइड से नहीं है क्योंकि मैंने गैस को कम कर रखा है।
तो ये देखिए ये भी अब भुन चुके हैं और इनको हम फिर सब एक साथ मिला लेंगे और गैस की फ्लेम हम कम ही रखेंगे। तो ये देखिए मैंने अच्छे से मिला लिए हैं। अब हम फिर से यहाँ पर थोड़ा सा जगह करके बीच में और दो चम्मच घी डालेंगे।
तो फ्रेंड्स आप सोच रहे होंगे कि कहीं बीच में ये हम गैस जला के रखा है तो साइड से काजू बादाम जल तो नहीं रहे होंगे, पर नहीं फ्रेंड्स, क्योंकि गैस की फ्लेम एकदम कम है तो वो उतनी ही है जितने हम बीच में घी डाल रहे हैं। कम करके गैस इतना ही जल रहा है। और अब हम खसखस को अच्छे से भून लेंगे।
तो ये देखिए खिल गया हमारा खसखस अच्छे से। अब इसमें हम किशमिश डाल रहे हैं। तो किशमिश को तो हमने ज़्यादा नहीं भूनना है, बस इसको थोड़ा ऐसे गर्म करेंगे, जिससे ये बाइंडिंग का काम करती है। किशमिश भी चिपचिपन हो जाता है उसमें थोड़ा भून के। तो अब हम इसको इतना ही भूनेंगे। तो ये हमारी किशमिश भी भून चुकी है। तो अब फ्रेंड्स मैं अब सारे ड्राई फ्रूट को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो हमारे सारे ड्राई फ्रूट हमने भून लिए हैं, अब इनको हम मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम हमने कम ही रख रखी है, तेज़ में ये नहीं करना हमने।
तो फ्रेंड्स हमारे ड्राई फ्रूट अब अच्छे से भुन चुके हैं। ये मैंने एक थाली में निकाल दिए हैं। तो यहाँ पर मैंने ड्राई फ्रूट निकाल के यही कढ़ाई इस्तेमाल कर रखी है। यहाँ पर हम दो चम्मच घी डाल देंगे और घी हमारा गर्म हो गया। अब इसमें हम अपने चॉप किए हुए खजूर डाल देंगे।
खजूर को हम तब तक भून लेंगे जब तक ये पूरा इकट्ठा ना हो जाए और इसमें एक चिपचिपन ना आ जाए।
हम यहाँ पर चीनी या गुड़ का यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि खजूर अपने आप में ही एक मीठा ड्राई फ्रूट है, तो इसलिए यहाँ पर हम कोई मीठा यूज़ नहीं कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए ये अच्छे से चिपकने लग गया है। तो ये हमें इतना ही बाइंडिंग के लिए खजूर चाहिए। तो अब हम इसे अब अपने ड्राई फ्रूट में मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स अभी ये गर्म है तो इसे हम अभी करची की सहायता से मिलाएंगे। तो फ्रेंड्स एक बार ज़रूर बना के देखिए, ये आपकी सेहत के लिए बहुत लाभदायक हैं ये। जैसे सर्दियाँ आ रही हैं तो सर्दियों में हमें इनको ज़रूर खाना चाहिए। तो अब ये थोड़ा ठंडा हो गया है तो इसे अब मैं हाथ से मिलाने की कोशिश कर रही हूँ। और इतना ही ठंडा हुआ ये कि मैं थोड़ा इसे छू सकूँ, पूरा मुट्ठी में मैं इसे नहीं पकड़ पा रही हूँ। तो हमें इसे गर्म में ही करना है, ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, फिर ये बनेंगे नहीं। तो ये देखिए कि laddu ने हमारा कितना घी छोड़ दिया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स हमारा laddu बनके तैयार है। इसी तरह हम अब दूसरे laddu को भी बना लेंगे। हमें इसको गर्म में ही बना लेना है। ये देखिए एक ही हाथ से आराम से बन जा रहे हैं। खजूर हमारा पूरा बाइंडिंग का काम अच्छे से कर रहा है ये। तो देखिए फ्रेंड्स ये सारे laddu बन के तैयार हैं। तो हमारे फ्रेंड 25 laddu बन के रेडी हो गए हैं। तो ये देखिए मैं अब आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड कितने सॉफ्ट laddu बन के तैयार हो रखे हैं। बच्चे बड़े कोई भी खा सकते हैं क्योंकि ये laddu प्रोटीन से भरपूर हैं, तो इन्हें कोई भी खा सकता है। तो एक बार ज़रूर बना के देखिए। उम्मीद है आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। तो मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी फ्रेंड्स, तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें। आज के लिए इतना ही, कल मिलते हैं नए वीडियो के साथ। Thanks for watching.